ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मिथुन यानी कि जेमिनाई के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि ये वीडियो है अप्रैल 2024 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा अप्रैल का महीना मिथुन वाले जातकों के लिए। मेरा जो मासिक राशिफल होता है वो जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, student, सेहत, और उसके साथ वीडियो के अंत में कुछ विशेष उपाय बताता हूँ जिसके करने से महीने की सकारात्मकता में वृद्धि होती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मिथुन है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। जैसा मैं हर बार कहता हूँ कि कहता आया हूँ कि लग्न राशि से ज़्यादा सटीकता बैठी है बैठती है, तो अगर आपको कंफर्म है तो लग्न राशि से देखिए, नहीं पता तो चंद्र राशि से भी अवश्य देख सकते हैं। इन शॉर्ट, आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मिथुन है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। लग्न राशि कहीं ना कहीं वास्तविकता होती है, चंद्र राशि हमारा मन होता है, तो उस हिसाब से भी अगर थोड़ा बैलेंस करके देख सकते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो शुरुआत करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का सामान्य विश्लेषण के साथ। शुरुआत करेंगे सामान्य विश्लेषण के साथ। सबसे पहले लग्न पर प्रभाव देखते हैं कि लग्न पर किस ग्रह का डायरेक्ट इम्पैक्ट आ रहा है। पहले देखिए, इस महीने लग्न पर किसी भी ग्रह का ना ही दृष्टि द्वारा ना ही लग्न में आने के कारण कोई प्रभाव आ रहा है। हाँ, चंद्रमा का आएगा अवश्य, लेकिन हम मासिक राशिफल में चंद्रमा को कंसीडर नहीं करते क्योंकि वो साप्ताहिक राशिफल में अलग से देता ही हूँ। तेईस तारीख के बाद लग्न पर प्रभाव आएगा, इसलिए लग्न के स्वामी की स्थिति ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है कि उनका क्या हाल है, और उनका हाल तो बहुत ही अलग प्रकार का इस महीने रहने वाला है, यानी कि बुध महाराज का। क्यों? क्योंकि बुध इस महीने वक्री भी होंगे और पतित भी होंगे। आ, दो तारीख को आपके लग्न के स्वामी यानी कि बुध आपके ग्यारहवें भाव में वक्री हो जाएंगे। कोई भी ग्रह वक्री होता है तो वो बहुत स्ट्रांग हो जाता है, उसको चेष्ट बल मिलता है। स्ट्रांग का मतलब ये नहीं कि वो अच्छा हो गया या बुरा हो गया, वो डिपेंड करता है कि उनका स्वामित्व क्या है। अब आपके लिए बुध क्योंकि आपके लग्नेश हैं और चौथे घर के स्वामी हैं, उनका वक्री होना कहीं ना कहीं, और क्योंकि वो लाभ स्थान में हो रहे हैं स्पेशली, कहीं ना कहीं अच्छा रिजल्ट अचानक से दे सकता है। जॉब चली गई थी, जॉब प्राप्त हो सकती है। प्रॉपर्टी खरीदनी थी, प्रॉपर्टी के संबंध में कुछ अच्छा हो सकता है। आ, कोई अटका हुआ पैसा था, अटका हुआ धन था, अटका हुआ काम था, वो पूर्ण हो सकता है। लेकिन ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं नौ तारीख तक ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पर बुध का प्रभाव केवल वक्र वाला नहीं है, बुध पतित भी हो जाएंगे। बुध पीछे जाते जाते वक्री अवस्था में इस बार मीन राशि में गिर जाएंगे, और ये होगा नौ तारीख को।
और नौ तारीख के एक दिन पहले ही आपके दसवें भाव में सूर्य ग्रहण भी लग जाएगा। तो देखिए दसवां भाव कितना यहाँ पर प्रभावित हो गया। तो नौ तारीख तक जब तक केवल वो वक्री थे, पतित नहीं हुए थे, प्रभाव थोड़ा अच्छा था, क्योंकि जैसा मैंने कहा लग्न के स्वामी है, चौथे घर के स्वामी है, वक्र अवस्था में स्ट्रांग हो जाते हैं। लेकिन कोई ग्रह जब पतित हो जाता है तो वो बहुत वॉलेटाइल हो जाता है, उसको आ, समझना बहुत मुश्किल होता है, अचानक से उथल पुथल वो ग्रह मचा सकता है। और यहाँ पर क्योंकि वो दसवें घर में हो रहा है, भले ही नीच भंग राजयोग बन रहा है, लेकिन दसवें घर में पतित ग्रह का आना, पतित यानी कि गिरा हुआ, आ, और यहाँ पे सूर्य ग्रहण का लगना, जिनकी दशा अंतर्दशा नहीं अच्छी चल रही उनके लिए कार्यक्षेत्र में दुविधा हो सकती है, उनके लिए कार्यक्षेत्र में प्रॉब्लम्स आ सकती है। थोड़ा केयरफुल रहेगा यहाँ पर। ये महीना कहीं ना कहीं जो लोग जॉब करते हैं, स्पेशली जिनकी दशा अंतर्दशा समय अच्छा नहीं चल रहा, उनके लिए इवन जॉब जाने तक के योग बन सकते हैं। आ, लेकिन एक और आ, प्रभाव पतित ग्रह का होता है कि जब वो वापस आता है तो कोई ऐसा कार्य पूर्ण करके जाता है जो आपका नहीं हो रहा था। तो यहाँ पर जिनकी दशा अंतर्दशा अच्छी चल रही थी उनके लिए कार्यक्षेत्र में अचानक से कोई अच्छा प्रभाव भी आ सकता है, उनको जॉब चेंज का अवसर मिल सकता है, या अचानक से कोई नया पोर्टफोलियो आपको दे दिया जा सकता है, या अचानक से आपका प्रमोशन भी हो सकता है। तो यहाँ पे मिश्रित प्रभाव दिख रहा है, वो कहीं ना कहीं डिपेंड आपकी दशा और अंतर्दशा पर करेगा, क्योंकि एक वक्री और पतित ग्रह कहीं ना कहीं जैसा मैंने कहा बहुत वॉलेटाइल होता है, और क्योंकि केंद्र भाव में ये हो रहा है, कहीं ना कहीं पूरी जीवन में थोड़ी सी अस्थिरता आ सकती है। अपने मैनेजमेंट पर, अपने ऑर्गेनाइज स्किल्स पर काम कीजिएगा, हर काम को पहले ही प्लान करके रख लीजिएगा, क्योंकि जो दसवें घर में, दसवें घर क्या है, कर्म स्थान है। कर्म का अर्थात केवल आपकी जॉब से नहीं, पूरे जीवन में आप जो कर्म करते हैं, इसीलिए यहाँ पर थोड़ा सा आपको केयरफुल रहना पड़ेगा कि जो पतित और वक्री बुध हैं, ये कहीं ना कहीं कार्यक्षेत्र हो या पूरे जीवन में अप्स एंड डाउन्स लाएंगे, और नीच के हो रहे हैं, वक्री हैं, पतित हैं, तो सेहत पर भी बुरा प्रभाव पड़ेगा। लग्न के स्वामी का डायरेक्ट इंपैक्ट आपकी सेहत से रहता है, तो यहाँ पर सेहत पर भी एक नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। तो इस पर भी आपको बहुत ध्यान देना है, बहुत विचार करना है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे जब सेहत के टॉपिक पर जाएंगे। आ, लेकिन जैसा मैंने कहा, पतित ग्रह है, उसको समझना थोड़ा सा मुश्किल है। इतने सारे ग्रह चौथे घर को भी देखेंगे और केतु भी वहां पर है। माता जी की सेहत पर भी इस महीने आपको विशेष ध्यान देना है। आ, इसके बाद कुछ राशि परिवर्तन होना शुरू हो जाएंगे, और राशि परिवर्तन जो महीने का सबसे पहला होगा, बुध तो खैर गिर चुके हैं, वो होगा सूर्य का, और सूर्य आपके लाभ स्थान में बैठ जाएंगे और गुरु के साथ आकर युति बना लेंगे। आपके लिए सूर्य तीसरे घर के स्वामी हैं और ग्यारहवें भाव में बैठेंगे। कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छा है, बहुत उचित है।
लाभ के योग बन रहे हैं, गुरु के साथ हैं जो सप्तम और दसवें घर के स्वामी हैं और उनका काम त्रिकोण के स्वामी और उपचय स्थान के स्वामी के साथ योग हो रहा है एक उपचय भाव में, यानी कि करियर हो या बिजनेस, दोनों में ही आगे बढ़ने के आपको मौके मिलेंगे। इसके साथ ही ये नहीं भूलना चाहिए जो गुरु हैं ये अपना राशि परिवर्तन कर लेंगे मई के शुरुआत में, तो ग्यारहवें घर में जाते जाते आपको पैसे के मामले में, धन के मामले में, इच्छा पूर्ति के मामले में कोई बहुत अच्छा कोई ना कोई रिजल्ट यहाँ पर देखे जा सकते हैं। तो ये भी एक आपके लिए विशेष चीज़ दिख रही है। सूर्य का ग्यारहवें घर में आना, उच्च का होना आपके जीवन पर बहुत अच्छा प्रभाव डालेगा। जो कार्य क्षेत्र में थोड़ी उथल पुथल आई थी वो जैसे ही सूर्य का राशि पतन होगा उसके बाद वो चीज़ें सामान्य होना शुरू हो जाएंगी। इसके बाद एक और राशि परिवर्तन होगा इस महीने, वो होगा मंगल का। मंगल तेईस तारीख को आपके दसवें भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे और यहाँ पर आकर वो दिग्बली हो जाएंगे। मंगल और सूर्य दसवें घर में दिग्बली होते हैं, तो मंगल का यहाँ पे आना कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा प्रभाव लेकर आएगा। मंगल आपके लाभेश हैं और मंगल आपके छठे घर के स्वामी हैं। लाभेश का दसवें घर में आना यानी कि करियर में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, कार्यक्षेत्र में वापस एक होल्ड आएगा। जो प्रभाव पतित बुध का था वो कहीं ना कहीं शुरुआती भाग में महीने के ज़्यादा रहेगा, उसके बाद चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। और यहाँ से लाभ स्थान के स्वामी मंगल लग्न पर भी प्रभाव डालेंगे, यानी कि जीवन की गति, जीवन की प्रगति जो कहीं ना कहीं थोड़ी सी बुध के कारण उसमें बहुत उतार चढ़ाव आ गए थे, उसमें भी कहीं ना कहीं आपको कुछ अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो मंगल भी कहीं ना कहीं यहाँ पर आकर आपके जीवन को आगे बढ़ाएंगे, आपके जीवन को गतिमान करेंगे। इसके बाद एक और राशि परिवर्तन होगा इस महीने और वो होगा शुक्र का। और शुक्र 25 अप्रैल को आपके लाभ स्थान में यानी कि ग्यारहवें भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे। ग्यारहवें घर के शुक्र कहीं ना कहीं अच्छे होते हैं। शुक्र अधिकतम जगहों पर अच्छा प्रभाव देते हैं कुछ ग्रहों, कुछ भावों को छोड़कर। अब क्योंकि वह आपके पंचम भाव के स्वामी हैं और पंचम से सप्तम में आ गए, यानी कि अपनी ही राशि को देखेंगे, यानी कि लाभ स्थान में बैठे एक ग्रह जो लक्ष्मी स्थान के स्वामी है वो अपने ही लक्ष्मी स्थान को देखेंगे, यानी कि धन प्राप्ति, इच्छा पूर्ति, जीवन में सुख समृद्धि आना शुरू हो जाएगी। शुक्र बारहवें घर के स्वामी हैं, लाभ स्थान में, यानी कि विदेश संबंधित कार्य करते हैं तो उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। और कहीं ना कहीं यहाँ पर शुक्र का एक नया कालचक्र स्टार्ट हो रहा है और शुक्र क्योंकि पंचमेश हैं, बहुत सारे नए आइडियाज़, बहुत सारे नए थॉट्स, विचार आपको यहाँ पे आना शुरू हो जाएंगे। गुरु शुक्र युति भी आपके ग्यारहवें घर में है और दो सबसे शुभ ग्रह आपके लाभ स्थान में, पैसे के स्थान में, इच्छा पूर्ति के स्थान में बैठे हैं। यानी कि जैसे जैसे महीना आगे बढ़ता जाएगा, स्पेशली महीने के अंत की तरफ आपको कोई बहुत अच्छी न्यूज़ अपने जीवन में प्राप्त हो सकती है। तो जैसा मैंने कहा ये महीना ठीक है, बस जो शुरुआती भाग है जहाँ पे बुध थोड़ा सा अदला बदली कर रहे हैं क्योंकि पीछे जा रहे हैं। राहु केतु को छोड़कर सारे ग्रह आमतौर पर आगे बढ़ते हैं, अगली राशि में जाते हैं, वक्री हो जाते हैं तब भी सेम राशि में यूजुअली रहते हैं, कभी-कभी पतित हो जाते हैं। तो वैसे ही बुध पतित हो रहे हैं और वो आपके लग्नेश हैं, इसलिए आप पर इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा रहेगा। तो वो जो शुरुआती भाग है उसको थोड़ा सा आपने टैकल कर लिया तो महीना कहीं ना कहीं आपका अच्छा ही जाएगा, अच्छे परिवर्तन हो रहे हैं, हर प्रकार से आपको लाभ अपने जीवन में मिलना शुरू हो जाएगा। आ, कुछ विशेष प्रेडिक्शंस मेरी तरफ से, अपनी मानसिक और शारीरिक सेहत पर ध्यान देना है और दोनों में ही एक समन्वय बिठाकर रखना है, एक बैलेंस बनाकर रखना है। इमोशनल बहुत बार होंगे इस महीने, आ, तो उस पर भी नियंत्रण रखना है क्योंकि बुध बुद्धि के कारक हैं और आपके लिए जैसा मैंने कहा लग्नेश हैं तो आपके लिए उनकी आ, जो एक इम्पोर्टेंस है वो और बढ़ जाती है। आ, इसके साथ ही अपने खाने पीने पर भी ध्यान दीजिएगा, अपने आ, अपनी दिनचर्या पे बहुत ध्यान दीजिएगा क्योंकि जैसा मैंने कहा लग्न का प्रभाव है या लग्न के स्वामी पर प्रभाव है, हर चीज़ में एक इम्बैलेंस आ सकता है जो आपके दिनचर्या पे दिख रहा है। आ, अपने जीवन में एक फ्लेक्सिबिलिटी रखिएगा, कहीं ना कहीं क्लैरिटी महीने के अंत में अवश्य आपके जीवन में आएगी। अगर प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे तो उनके लिए महीना कहीं ना कहीं अच्छा है। अगर कोई अच्छी प्रॉपर्टी नहीं मिल रही थी तो मंगल के राशि परिवर्तन के बाद कहीं ना कहीं वो वो आपको रिजल्ट भी इस महीने में अच्छे प्राप्त हो सकते हैं, यानी कि महीने की अंत की तरफ। आ, एक चीज़ होती है स्पिरिचुअल हेल्थ, यानी कि आपकी आध्यात्मिक चेतना या आध्यात्मिक सेहत कैसी है, आज के टाइम में वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब ऐसी अवस्था आती है जब लग्न के स्वामी पर ऐसा प्रभाव है, लग्न पर प्रभाव है, तो जितना आध्यात्मिक रहेंगे उतना आपको उन सब चीज़ों से लड़ने का एक हौसला मिलेगा। तो महीना अच्छा है। जो कुछ भी मैंने नकारात्मक चीज़ें बोली है या कंसीडर करने के लिए चीज़ें बोली है उनका ध्यान अवश्य रखिएगा। चलते हैं करियर की तरफ। जहाँ तक करियर की बात है, महीना थोड़ा सा मिश्रित सा दिख रहा है, जैसा मैंने सामान्य विश्लेषण में ही बताया था, क्योंकि बुध यहाँ पर वक्री अवस्था में चलते चलते पतित हो जाएंगे और ग्रहण भी लग रहा है, तो महीने के पंद्रह तारीख तक बहुत केयरफुल रहेगा। आ, उसके बाद चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। देखिए दसवां भाव करियर का होता है, यहाँ पे राहु हैं, अकेले राहु अच्छा प्रभाव देते हैं, लेकिन ऑलरेडी सूर्य थे तो सूर्य पर ग्रहण दोष तो लगा ही हुआ था। अब जो जैसे साल में ग्रहण पड़ता है, चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण, वो भी इस महीने पे लग रहा है। शुक्र है यानी कि ऑफिस पॉलिटिक्स बहुत बढ़ जाएगी और बुध भी आ जाएंगे वापस पतित अवस्था में, यानी कि अचानक से उथल पुथल। तो जैसा मैंने कहा कि जिनकी दशा अंतर्दशा अच्छी नहीं चल रही, देखिएगा किसकी दशा अंतर्दशा भी आपकी चल रही है। शनि महाराज की चल रही है तो प्रॉब्लम हो सकती है, केतु की चल रही है तो प्रॉब्लम हो सकती है, इवन बृहस्पति क्योंकि आपके लिए बाधकेश है उनकी दशा, अंतर्दशा इवन प्रत्यंतर तक चल रही है, तो क्योंकि छोटा ही टाइम है तो यहाँ पर ये सारी दशाएं, अंतर्दशाएं थोड़ा सा प्रॉब्लम देकर जा सकती हैं। तो केयरफुल रहेंगे तो आपके लिए अच्छा है। पंद्रह तारीख के बाद चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि सूर्य यहाँ पर जाएंगे, उच्च के हो जाएंगे। आ, कहीं ना कहीं आ, मंगल भी महीने के अंत में यहाँ पर आ जाएंगे। जो बुध की परिस्थिति है वो भी थोड़ा ठीक होना शुरू हो जाएगी। बुध क्योंकि उनकी स्पीड बहुत तेज़ होती है तो उनकी वक्र अवस्था भी कोई बहुत लंबे टाइम तक नहीं रहती। तो शुरुआती पंद्रह दिन तक यानी कि आधे महीने तक ज़्यादा केयरफुल आपको रहना है। उसके बाद चीज़ें आपके लिए कार्यक्षेत्र में ठीक होना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि लाभ स्थान में भी इस महीने काफ़ी प्रभाव रहेगा। सूर्य भी यहाँ पर आ जाएंगे, उच्च के हो जाएंगे, यानी कि अल्टीमेटली महीने के अंत में कार्यक्षेत्र में कुछ अच्छा हो सकता है। शुक्र भी यहीं पे आ जाएंगे, यानी कि दसवें भाव से दूसरे घर में बहुत सारे ग्रह आ जाएंगे जो लग्न से लाभ स्थान है, यानी कि कार्यक्षेत्र में महीने के अंत में आपको बड़ा कुछ लाभ, बड़ा कुछ करने का अवसर प्राप्त हो सकता है। विशेष प्रिडिक्शंस कई बार पुनः कहूँगा सबके साथ नहीं होगा, लेकिन जिनकी दशा अंतर्दशा अच्छी नहीं चल रही, कई बार जॉब छोड़ने का मन भी करेगा। नहीं, यहाँ पर थोड़ी हिम्मत दिखानी है, यहाँ पर थोड़ा सा धैर्य दिखाना है, संकल्प शक्ति दिखानी है। काम का प्रेशर बढ़ेगा, कई बदलाव जल्दी जल्दी आएंगे, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि आपकी जो अपनी स्किल्स आपने अर्जित की हुई हैं, अपना एक्सपीरियंस जो अर्जित किया हुआ है, उसके दम पर इस महीने को आप सर्वाइव कर सकते हैं। पर जैसा मैंने कहा, धैर्य और संकल्प शक्ति, ये दोनों आपके लिए इस महीने के कीवर्ड्स हैं। इन पर काम कीजिएगा, वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा, ऑफिस पॉलिटिक्स से बच के रहेगा, क्योंकि वो चीज़ें आपके ही विरुद्ध यहाँ पर उपयोग हो सकती हैं। यदि आप IT sector से हैं, टेक्नोलॉजी से संबंधित कुछ कार्य करते हैं, इमिग्रेशन संबंधित, ह्यूमन रिसोर्स संबंधित सरकारी जॉब करते हैं, या फिर हेल्थ इंडस्ट्री में हैं, तो आपके लिए महीना अच्छा जाएगा। चलते हैं बिजनेस की तरफ। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए महीना ठीक ठाक है। सर्वप्रथम सप्तम भाव इंपॉर्टेंट होता है। सप्तम भाव के स्वामी बृहस्पति लाभ स्थान में है, एक महीने रहेंगे और उनकी युति बुध के साथ होगी। और गुरु क्योंकि सप्तमेश है, वो बारहवें घर में जाने के लिए आतुर हैं, तो हो सकता है ऑलरेडी आप बहुत सारे बदलावों के थ्रू जा रहे हो, अपने बिजनेस में बड़े बड़े बदलाव लाने के बारे में तो सोच रहे हो, या फिर ऑलरेडी आपने वो इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट कर दिया होगा। तो ठीक है, बस ध्यान ये दीजिएगा कि बुध बुध वक्री हो रहे हैं, पतित हो रहे हैं, और बुध भी कहीं ना कहीं बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सेकेंडरी कारक बिजनेस के बुध हैं, क्योंकि आप पैसा कितना कमा सकते हैं बिजनेस से वो बुध बताते हैं। तो यहाँ पर धन से संबंधित फाइनेंशियल कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, कोशिश कीजिएगा उसको अवॉइड करो। अगर लेना ही है तो बहुत केयरफुल होकर लीजिएगा। आ, कोई एग्रीमेंट साइन मत कीजिएगा, कोई डॉक्यूमेंटेशन ऐसे साइन मत कीजिएगा, कोई लिखा पढ़ी के काम है बहुत केयरफुली उनको समझिएगा, कोई नोटिस आता है उसको केयरफुली रिप्लाई कीजिएगा। तो यहाँ पर जहाँ पे भी कम्युनिकेशन की बात आ गई, लिखा पढ़ी की बात आ गई, अदालती कार्रवाइयों की बात आ गई, वहाँ पर बहुत केयरफुल रहना है, कोई नया एग्रीमेंट साइन करने से बचिएगा। लेकिन हाँ ये है क्योंकि सप्तमेश लाभ स्थान में है, अपने आप वो बिजनेस के प्रमुख कारक हैं बृहस्पति, और सेकेंडरी कारक जो है बुध, वो भी उनके साथ रहेंगे। तो काम तो आपका आएगा, भले ही बुध दसवें घर में भी चले जाएं, वो बाकी सारी प्रॉब्लम जो मैंने कम्युनिकेशन आदि की कही है वो रहेगी, लेकिन काम अवश्य आपका बढ़ता जाएगा। बुध यहाँ पर आकर नीच भंग राजयोग भी बनाएंगे जो कि शुक्र के साथ होता है, तो अचानक से आपके काम का जो एक वॉल्यूम है वो बढ़ सकता है। तो पैसा तो आएगा, लेकिन इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। विशेष प्रेडिक्शंस, भरोसा किसी पर नहीं करना, ना ही पार्टनर्स पर, और हर चीज़ को दो दो तीन तीन बार पढ़कर ही आपको किसी आपको किसी चीज़ पर साइन करना है। आ, पैसा अवश्य आएगा, कुछ सरकारी कार्य इस महीने पूरे होते हुए दिख रहे हैं। ओवर एक्साइटमेंट से बचिएगा। सेलिब्रेशन के या अच्छे कार्य के मौके इस महीने आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। कम्युनिकेशन में पुनः कहूँगा सबके साथ ध्यान दीजिएगा। क्रिएटिविटी बहुत दिख रही है, लेकिन कहीं ना कहीं अपने शारीरिक और मानसिक ऊर्जा को थोड़ा सा बैलेंस करके चलेंगे तो अच्छा है। आ, यदि आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट, एजुकेशन, फाइनेंस, इसके साथ ही यदि आप कुछ भी दवाइयों से संबंधित या फिर ऑटोमोबाइल सेक्टर से जुड़ा या फिर रियल एस्टेट से जुड़ा कार्य करते हैं तो आपके लिए महीना कहीं ना कहीं अच्छा जाएगा। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंसेस की तरफ। आ, सबसे पहले इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। शुरुआती दस दिन अच्छे हैं, बीच के दस दिन भी अच्छे हैं और अंतिम दस दिन भी अच्छे हैं। इन्वेस्टमेंट के पर्पज से कहीं ना कहीं महीना ठीक दिख रहा है आपका। जहाँ तक पैसे की बात है, इनकम की बात है, मैं बता चुका हूँ गुरु का लाभ स्थान में होना आ, अच्छा रिजल्ट देगा। शुक्र भी कहीं ना कहीं महीने के स्टार्ट में ही या मार्च के अंतिम दिन पे उच्च के हो जाएंगे, तो करियर से, बिजनेस से पैसा अवश्य आएगा। तो पैसा तो आएगा, लेकिन क्योंकि वक्री बुध पतित बुध हो जाएंगे और उनका उनकी युति भी कहीं ना कहीं नौ तारीख को बारहवें घर के स्वामी शुक्र के साथ हो जाएगी, यानी कि महीने में खर्चे, जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा वैसे वैसे खर्चे भी आगे बढ़ते जाएंगे। किन किन चीज़ों पर खर्चा हो सकता है? पहला तो दिख रहा है कि घर पे ही बहुत बड़े खर्चे होंगे। इस महीने अचानक से बहुत बड़े बड़े खर्चे हो सकते हैं, शुरुआत में भी होगा और ये अंत में भी होगा। और अगर देखिए इनकम बहुत ज़्यादा है, पैसा बहुत ज़्यादा है, तो फिर बड़े खर्चे मैटर नहीं करते, लेकिन जिस व्यक्ति की इनकम लिमिटेड है उनके लिए जो अचानक से खर्चे होते हैं वो बहुत उनको तंग करते हैं। तो इस महीने देख रहा है आपके बहुत बड़े बड़े और अचानक से कुछ दो तीन खर्चे हो सकते हैं। आ, सेहत पर बहुत खर्चा होता हुआ दिख रहा है, घर स्पेशली आपकी भी हो सकता है, घर में भी किसी सदस्य की सेहत पर। एक चीज़ कहूँगा, कभी कभी हम शॉर्टकट्स लेते हैं पैसा बचाने के चक्कर में। इस महीने ऐसा कुछ किया तो वो शॉर्टकट जो है वो और भारी पड़ेगा, तो कोई शॉर्टकट मत लीजिएगा। और वाहन पर इस महीने बहुत बड़ा खर्चा आपका होता हुआ दिख रहा है। लव एंड रिलेशनशिप की तरफ आ, सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करते हैं। चांसेस हैं, पूरे चांसेस हैं कि बात पुनः स्टार्ट हो सकती है। देखिए जैसे मैंने कहा ना कि बुध वक्री हो रहे हैं और वक्री ग्रह स्ट्रांग हो जाता है और कम्युनिकेशन के कारक भी है। पंचम को देखेंगे गुरु के साथ, यानी कि किसी म्यूचुअल फ्रेंड के थ्रू कहीं ना कहीं बातचीत दोबारा स्टार्ट हो सकती है, पूरी संभावना इस महीने। जहाँ तक नए रिलेशनशिप की बात है, गुरु बुध देख रहे हैं, बुध वक्री हो रहे हैं, स्ट्रांग हो रहे हैं, लग्नेश स्ट्रांग हो रहे हैं, तो संभावना है। हाँ, ये मैं कहूँगा कि ज़्यादा संभावना 9 तारीख से पहले की है या फिर एकदम महीने के अंत में, यानी कि पच्चीस तारीख के बाद की है, लेकिन संभावना नए रिलेशनशिप की है। अगर आगे बढ़ना है उस चीज़ में तो 9 तारीख से 25 तारीख के बीच में ट्राई मत कीजिएगा, या तो 9 से पहले या 25 तारीख के बाद, वहाँ पे आपको ट्राई करना है। अब बात करते हैं नए जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए कैसा रहेगा महीना। देखिए, पंचम भाव सबसे पहले देखते हैं, फिर शुक्र की स्थिति, त्रिकोण की स्थिति, काम त्रिकोण की स्थिति देखते हैं। अब पंचम भाव के स्वामी तो उच्च के हैं, हो जाएंगे 31 मार्च को, यानी कि पूरे महीने ऑलमोस्ट उच्च का प्रभाव रहेगा। लेकिन वक्री ग्रह का जो एक प्रभाव है पंचम पर, यानी कि मिसकम्युनिकेशन, ईगो क्लैशेस, ये बहुत ज़्यादा होंगे। और पंचमेश भी भले ही उच्च के हैं लेकिन अपने से छठे भाव में है, लड़ाई झगड़े बहुत होंगे इस महीने। कहीं ना कहीं ट्रस्ट इश्यूज बहुत उत्पन्न होंगे। और जैसा मैंने कहा, ईगो क्लैशेस कई बार होता है कि रिलेशनशिप कुछ टाइम अच्छा चलता है, फिर क्योंकि यूजुअली क्या होता है, स्पेशली आज के टाइम में रिलेशनशिप की जो बुनियाद होता है वो शारीरिक आकर्षण होता है, किसी भी रूप से हो वो। तो उसके बाद जब वो एक आकर्षण, हर आकर्षण की एक सीमा होती है, उसकी उसका एक एक टाइम स्पैन होता है जो उसके बाद ख़त्म हो जाता है। कोई कितना भी आकर्षण लोगों के बीच में हो, जो जो भी जो चीज़ मेटलिस्टिक है, शारीरिक है, उसका टाइम स्पैन एक लिमिटेड ही होता है। तो उसके बाद फिर प्रॉब्लम्स आने शुरू होती है और वो यही दिख रहा है कि इस महीने ईगो क्लैशेस बहुत होंगी। तो इन सब चीज़ों पर जितना विचार करेंगे उतना अच्छा है। पंचम से नवम, पंचम से पंचम में पहले शनि मंगल है, ये भी एग्रेशन दिखा रहा है, और मंगल भी कहीं ना कहीं यहाँ पर आ जाएंगे 23 तारीख को, और पंचम को अष्टम दृष्टि देखेंगे, यानी कि एग्रेशन इस पूरे महीने आपके रिलेशनशिप में आपको देखने को मिलेगा। आ, कुछ विशेष प्रेडिक्शंस मेरी तरफ से। देखिए, अगर रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना ही है तो प्यार मोहब्बत से ही सब कुछ नहीं चलता। आ, कहीं ना कहीं बाकी इंपॉर्टेंट चीज़ें कि मनी मैटर्स क्या है, फाइनेंशियल फ्यूचर क्या है दोनों का, क्या दोनों के एक्सपेक्टेशंस हैं। अगर आगे सच में बढ़ना है एक दूसरे के साथ तो अब ये वो महीना है जहाँ पर आपको इन सब चीज़ों को डिस्कस करना पड़ेगा। डिस्कशन से भागना नहीं है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, देखिए रिलेशनशिप एक अलग चीज़ है कि हाँ महीने में 4 बार मिले, कॉफ़ी पी, मूवी देखी, वो सब बहुत ईजी होता है। प्रॉब्लम तब होती है जब वो चीज़ें शादी की तरफ बढ़ती है। कई रिलेशनशिप तभी टूटते हैं जब वो कमिटमेंट की बात आती है और शादी की तरफ चीज़ें बढ़ती है, क्योंकि उसके लिए फिर रिक्वायरमेंट्स और जो बुनियाद है वो अलग हो जाती है, उसके लिए चीज़ें अलग प्रकार से आपको देखनी पड़ती है। तो अगर रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना है तो उसका बेस तय करना पड़ेगा, आगे करियर क्या है, बिजनेस है, पैसा है, किस प्रकार से आगे सब कुछ प्लानिंग करना है, उन सब चीज़ों को डिस्कस कीजिएगा। कहीं ना कहीं इससे आपको भी पता चल जाएगा कि आ, क्या आप दोनों सेम पेज पे हैं, क्या आप दोनों के मानसिक रूप में या मानसिक जो एक एक विचार है रिलेशनशिप को, या आगे इनकेस मैरिड लाइफ में वो कन्वर्ट होता है तो क्या उसमें एक समन्वय बैठ रहा है। तो ये महीना कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करने के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन जो भी डिस्कशन होनी चाहिए गुस्से पर नियंत्रण कीजिएगा, क्योंकि जब वो गुस्सा आया तो अच्छी खासी डिस्कशन जो हो रही होगी वो ख़राब हो जाएगी। तो ठीक ठाक सा महीना है, जो नेगेटिव पॉइंट मैंने कहे उनको ध्यानपूर्वक समझिए। चलते हैं वैवाहिक जीवन की तरफ। देखिए सप्तम भाव सबसे इंपॉर्टेंट होता है और सप्तमेश गुरु लग्न से ग्यारहवें घर में है और दृष्टि बनाकर रखे हैं सप्तम पर, तो ठीक ठाक है। लेकिन क्योंकि बुध वक्री हो रहे हैं दो तारीख को ही और पतित भी हो जाएंगे, तो इस महीने मैरिड लाइफ में जो चीज़ सबसे ज़्यादा तंग करेगी, पहला है कम्युनिकेशन प्रॉब्लम। आप कुछ बोलेंगे वो कुछ समझेंगे, वो कुछ बोलेंगे आप कुछ समझेंगे, और इसके कारण दिक्कत परेशानी बढ़ेगी। और इस महीने कहीं ना कहीं इन लॉज के कारण भी बहुत प्रॉब्लम होगी, और सिर्फ इन लॉज नहीं, जो बाकी लोग होते हैं, कोई कॉमन फ्रेंड हो गया, रिलेटिव्स हो गए, तो इन सब का इन्वॉल्वमेंट जितना इस महीने थोड़ा सा लिमिटेड रख सकते हैं अपनी मैरिड लाइफ में, उतना आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छा रहेगा। मिसकम्युनिकेशन अवश्य इस महीने होंगे, लेकिन अच्छी चीज़ है कि गुरु सप्तम पर दृष्टि बनाकर रखेंगे तो वो मैनेज कर लेंगे, यानी कि हाँ प्रॉब्लम्स आएगी लेकिन वो मैनेज हो जाएगी। तो इतना बुरा प्रभाव नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ इन लॉज के कारण और कम्युनिकेशन के कारण दिक्कत परेशानियां आएंगी। कभी कभी एक दूसरे से एकदम डिटैच फील करेंगे, वो इसलिए क्योंकि सप्तम से चौथे भाव पर जो इमोशंस का भाव बन गया मैरिड लाइफ का, वहाँ पर ग्रहण भी लग रहा है, बुध वक्री भी हो रहे हैं, तो कभी कभी ऐसे मौके आएंगे इस महीने जहाँ पर आप एकदम डिटैच्ड एक दूसरे से फील करेंगे। कोई बात नहीं, हर मैरिड लाइफ में ये होता है, इसको कोई बहुत ज़्यादा सीरियस मत लीजिएगा। समय सबसे बड़ा हीलर होता है, तो विद टाइम ये चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। तो बहुत बुरा महीना नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। विशेष प्रेडिक्शंस मेरी तरफ से, पैसों की बात पर बहुत बहस होगी, तो ठीक है, कभी कभी मैरिड लाइफ में इंपॉर्टेंट हो जाता है पैसों का डिस्कस करना, आ, क्योंकि घर चलाना है, बच्चे हैं, सब कुछ है, लेकिन उस पर बहस बहुत हो सकती है। बस उसको बहस को ज़्यादा बढ़ने मत दीजिएगा, क्योंकि कभी कभी जब पैसों की डिस्कस डिस्कशन होती है, पैसों पर बात शुरू होती है, उसका प्रभाव कभी कभी बहुत नकारात्मक भी हो जाता है। आ, इसके साथ ही आ, वाणी पर बहुत नियंत्रण रखेगा, ज़्यादा चिंताएं नहीं करनी। आ, इस महीने बहुत बार ऐसा होगा कि आपको एक चीज़ लगी आपके मन में, आपने उसको ओवर थिंक करना स्टार्ट किया और फिर उसका प्रभाव मैरिड लाइफ पर बुरा पड़ेगा। और कहीं ना कहीं बाहरी लोगों का भी जो इन्वॉल्वमेंट है वो अपनी मैरिड लाइफ में आपको कम रखना है। तो <clears throat> मिश्रित सा ही महीना दिख रहा है, ज़्यादा नेगेटिव नहीं कहूँगा, लेकिन जो भी मैंने नेगेटिव पॉइंट्स गिनाए हैं उनका ध्यान अवश्य रखिएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि बाहरी तत्व के कारण अच्छा खासा मैरिड लाइफ जो चल रहा है, किसी ने कोई एक बात बोल दी, किसी ने कोई आग लगाने के लिए कोई टॉपिक छेड़ दिया, किसी ने कोई चुगली कर दी, और कई बार मैरिड लाइफ एक छोटी सी बात के कारण ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पर बाहरी तत्व के कारण, यानी जो भी है वो इन लॉज है, बाहरी तत्व इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैरिड लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट तो आप दोनों ही हैं। तो बाहरी कोई भी व्यक्ति है, वो इन लॉज हो, दोस्त हो, रिलेटिव्स हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन इस महीने कहीं ना कहीं उनका इन्वॉल्वमेंट थोड़ा अपनी मैरिड लाइफ में कम रखिए। विद्यार्थियों यानी कि स्टूडेंट्स की तरफ एग्जाम्स की बात कर लेते हैं। देखिए ओवरऑल पूरा महीना अच्छा है, शुरुआती दस दिन भी, बीच के भी और अंतिम भी। प्रॉब्लम बस ये है कि बुध वक्री हो रहे हैं, तो आपको अपने कम्युनिकेशन और रिटेंशन पावर पर काम करना पड़ेगा। इन दोनों की ही कमी के कारण या इन दोनों में कुछ अच्छा ना कर पाने के कारण प्रॉब्लम हो सकती है। अपनी एकाग्रता पर ध्यान दीजिएगा। बुध बुद्धि के कारक है, बुध स्टूडेंट्स के कारक है, स्टडी के कारक है। तो पहली चीज़ तो बुध को ही देखा जाता है। तो बुध क्योंकि आपके लिए लग्नेश भी हैं, तो उनका जैसे मैंने कहा आपके जीवन में प्रभाव बहुत बढ़ जाता है और स्टूडेंट्स के भी कारक है। तो अपनी एकाग्रता पर, अपने फोकस पर ध्यान जितना देंगे उतना अच्छा है। एग्जाम्स के लिए महीना वैसे बहुत शुभ दिख रहा है, आ, लेकिन अपनी एकाग्रता पर काम नहीं कर पाए और कम्युनिकेशन पर। कभी-कभी ऐसा होता है बच्चे को सब कुछ आता है लेकिन कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है, तो भले ही दिमाग में आपके सब कुछ है, अगर आप वो एग्जाम देने बैठे और आप उसको कन्वे नहीं कर पाए एग्जाम में तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। तो अपने कम्युनिकेशन पर भी ध्यान दीजिएगा। एकाग्रता बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। ध्यान कब भटक जाएगा आपका पता नहीं चलेगा। वैसे भी मिथुन है, बुध का प्रभाव है, बहुत इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, जिसको देखा वैसा करने का कोशिश करते हैं। तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों पर विचार कीजिएगा, काम कीजिएगा। आ, कुछ विशेष प्रेडिक्शंस, थोड़ा सा होम सिक फील करेंगे, उसमें कोई आ, उसको थोड़ा सा टैकल करने की कोशिश कीजिएगा। क्रिएटिव थॉट्स बहुत आएंगे, शॉर्टकट्स मत लीजिएगा। ये दिख रहा है कि कोई बहुत इंपॉर्टेंट अगर आपका कार्य अटक रहा था, वो एडमिशन को लेकर हो या किसी और चीज़ को लेकर हो, वो कार्य आपका इस महीने पूर्ण हो सकता है। तो वैसे महीना ठीक है, एकाग्रता और कम्युनिकेशन इन दोनों पर बहुत काम करना है। बात करते हैं सेहत की। आ, सेहत के हिसाब से देखिए बुध वक्री हो जाएंगे शुरुआत में ही दो तारीख को ही, फिर पतित भी हो जाएंगे। तो लग्नेश का प्रभाव, वक्र प्रभाव या पतित प्रभाव और नीच के भी हो रहे हैं, सेहत के लिए अच्छा नहीं है। आ, तो सेहत का तो इस पूरे महीने आपको ध्यान देना है। ज़्यादा प्रॉब्लम क्या हो सकती है? E N T, ear nose throat की प्रॉब्लम, स्किन डिसऑर्डर, नसों के रोग, इन्फेक्शंस, थ्रोट इन्फेक्शन, आँखों की प्रॉब्लम, आँखों में इन्फेक्शन, ड्राइनेस आँखों की, आ, ये चीज़ें ज़्यादा तंग करेंगी। लोअर बॉडी में कोई प्रॉब्लम या कोई चोट लग सकती है और हड्डियों के रोग आपको इस महीने ज़्यादा तंग करेंगे। जो शुरुआती दस दिन है इसमें नसों के रोग, वाटर रिटेंशन, लिवर की प्रॉब्लम। बीच के दस दिन है पेट के रोग, हड्डियों के रोग, जोड़ों के दर्द, स्लीप डिसऑर्डर और इंजरी। और जो अंतिम दस दिन है वहाँ पर आ, वात रोग यानी कि पूरी बॉडी में पेन रहना, कॉन्स्टिपेशन आदि, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स और मानसिक विकार कहीं आपको तंग कर सकते हैं। उपाय की बात करते हैं। उपाय किसी भी दिन कर सकते हैं, जब भी वीडियो देखें उसके अगले दिन इस उपाय को कर सकते हैं। आ, गणेश मंदिर या शिव जी के मंदिर जाएगा जहाँ पे गणेश जी की स्थापना होती ही है। आ, सबसे पहले तो आपको गणपति जी को दो प्रकार के फूल अर्पण करने हैं, दुर्वा अर्पण करनी है और दो प्रकार की मिठाई और दो प्रकार के फलों का भोग लगाना है। फिर गणेश चालीसा का दो बार पाठ करना है और ओम गजाननाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है और मंदिर में कुछ दक्षिणा दे के आनी है। इसके साथ ही अपने घर में भी आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। ये उपाय आप कर लेंगे, आपके लिए अधिकतम महीना अच्छा ही जाएगा। आशा करता हूँ वीडियो काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।